सब्सक्राइब मैं चैनल एंड प्रेस डबेल आइकन फॉर लिटेस अबडेट्स हेलो अससलाम अलेकुम जीजी तो कैसे हैं आप सब उमीद है आप सब खेरियस होंगे तो आज मैं आपको बनाना सिका रही हूं होममेट क्रीम चीज तो चले बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक लीटर दूद तो दूद को हमने बॉइल करने रख दिया है अब हम इसके फर्स बॉइल आने का वेट करेंगे तो जैसे आप देख रहे हैं पहला व्यू आ गया है अब हम इसमें में शामिल करेंगे वैneh या नी सिर का परएले वण टीस्पोन चाह Making तोड़ल चाहर टीस्पोन हमने शामिल करना हे लेकिन एक एक टीस्पोन करके है अब दूसरा में करेंगे नी ये समी केरें आप देख रहे हैं दूड जो है वो फट गया है यानि जो कॉटेक चीज के लिए हमें जिस तरीके का दूड चाहिए होता है उस तरीके का हो गया है अब हमने तीसरा टी स्पून एड किया है और यह आपके सामने चौथा टी स्पून एड कर दिया है अब इसे मिक्स करेंगे और तक्रीबन दो या तीन मिनट तक पगाएंगे, मिल्क जो है वो करडल हो गया है, लेकिन हम एक दो मिनट और पगाएंगे तो अब जो है हमने इसका स्वेच आफ कर देना है, एक और पैन लेना है, उसमें हमने सीव रखना है, और एक कॉटन क्लोट रख लेना है मलमल का कपड़ा, मलमल का कपड़ा रखे, अब जो हमने जो मिक्सेर बनाए था, उसको इसमें पोर कर दे, जो सारा पानी है वो नीचे चला जाएगा, और जो मिल्क के करडल है वो उपर रह जाएंगे इसको थोड़ सा प्रेस करें थोड़ सा प्रेस करें इसको और अब हम चलते हैं इसको ब्लेंड करने की तरफ तो सबसे पहले एक ब्लेंडर में हमने यह जो बॉल बनाई थी, कॉटेक चीज की इसको तोड़ कर शामिल कर देना है अगर आपको लगे कि मिल्क ब्लैंड नहीं हो रहा है वन एट टीजपून हमने इसमें सॉल्ड भी दालना है अब इसको ब्लैंड करना है तकरीबल एक दो मिनट यह तैयार है अगर यह आप ब्लैंड नहीं हो रहा तो तो तीन टीजपून हमने आपको पसंद है, बहुत असानी से बन जाता है, मुझे एपको मेरे ऐसले पसंद आएगी, तो अगर आपको मेरे ऐसले पसंद आए, तो मेरे वीडियो को लाइक करें, इसे अपने friends और फैमिली के साथ शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए जो आए मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स वीडियो में तो तब तक अपना बहुत बहुत खयार लखेगा और इसी तरीके से मेरी वीडियो को देखते रहें इसे लाइक करते रहें मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स वीडियो में तो तब तक के लिए अल्ला आफिस